बाई और बेनों, दुनिया में भारत की सांख और सम्मान अगर नई उचाई पर पहुंचा है, वो इसके पीछे आप सब के आशिरवाद है, आप सब का सयोग है बाई और बेनों, देश की सांख रहें, इसके लिए मजबूस सरकार का होना बहुत ज़रूरी है मजबूस सरकार ही कड़े और बड़े फैसले ले पाती है, देश को आगे बढ़ा पाती है आप मुझे पताईए, आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजरा है कि नहीं बजरा है अमेरिका में भी भारत का डंका बजरा है कि नहीं बजरा है जर्मनी में भी भारत का डंका बजरा है कि नहीं बजरा है इंग्लंड में भी भारत का डंका बज़ रहा है गिने बज़ रहा है दुनिया के सभी देशों में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है गिने बज़ रहा है ये सारी दुनिया में भारत का जैजेकार हो रहा है इसका कारण क्या है ये दुनिया में जैजे कार हो रहा इसका कारण क्या है इसका कारण मोदी नहीं है इसका कारण आप लोग है 2014 में आपने जो वोड दिया उसकी ताकत है पूर्ण बहुमत वाली सरकार की ताकत है आपने मजबुत सरकार बनाई इसलिए हिंदुस्तान का हौसला बिल्क मजबुत हो गया और दुनिया में हिंदुस्तान का जैजे कार होने लिए भाईयों बहनों आपने मुझे प्रिक पांच साल बना पर देखा इसलिए उन्हें मुझे पर आरोफ लगाए वो भी सुने है आप मैं कुसे मुझे पूचना चाहता हूं पिजले पांच साल से इस रानदीती को ले करके ये चौकिदार चल रहा है क्या आपको वो पसंद है क्या आपको पसंद है क्या आपको मंजूर है क्या आप मुझे पताईए आतन की हमले के बाद मुझे चूप हो जाना चाहिए था या उन्हें पर प्रहार करना चाहिए था मैंने सही किया ऐसे ही करना चाहिए देश के नागरित्यों की रख्षा के लिए कड़े से कड़े कदम उठाने चाहिए गर नहीं उठाने चाहिए आतं के सरपरस्तों से बात होनी चाहिए या उन्हें जैल बेजा जाना चाहिए ये सारे काम कौन कर रहा है कौन कर रहा है आतं कियों को गुश करके किसने मारा लेकिन आतं कियों को उनी की भासा में जवाब देना हमारे देश में ही कुछ लोगों को परिशान करता है उनकी रात की निंद उड़ जाती है जब भारत दंके की चोट पर दुश्वन को मारता है सब कुछ लोगों को हिंदुस्तान में रोना आता है जब पाकिस्तान पुरी दुनिया के सामने बेनकाब हो रहा है तो ये पाकिस्तान के पस्की बाते कर रहे हैं वो वहाँ पर हीरो बनने की स्पर्दा कर रहे है भाविवर भेनो कॉंग्रेस हो समाजवाजी पार्टी हो बहुजन समाज पार्टी हो आतंक बहत पर इती नर्म रवैय की बज़ते कुछ लोगों के होसले बुलंद हुए इन दलों ने सिर्फ आतंक को ही मदद नहीं दिये इन्होंने आपके जीवान आपके अस्टित्व को भी संकट में डालने का काम दिया साथियों उन दिनों को याद कीजिए जब उत्तर प्रुजेश में सपा की सरकार थी बश्पा की सरकार थी दिल्ली में कॉंग्रेश की सरकार थी तब क्या होता था कभी लखनों में बंप उड़ते थे दमा के होते थे कभी राम लला की जन्भवमी अयोध्या में दमा के होते थे कभी बगवान भोले नाच की नगरी काची को दहला दिया जाता था कभी रामपुर के सियर्पियेप गेम पर हमला हो जाता था अक्सर इन हमलों के तार यूपी के अलग इलाकर दूर दूर कग इलाकों में जाते थे देश की एजन्दिया बहुत महनत से उन हमलों में सामिल लोगों को पकड़ती लेकिन बोट बैंक की अपनी सियासत की वज़ा से बुआ भी और बबुआ भी उनकी सरकारे उनको छोड़ देती थी साथियों ये हमले किस के खिलाब ये हमले कौन करा रहा और क्यों सपा बस पहसे लोगों पर महरवान थी ये आठ उत्तर प्रदेश का बच्चा बच्चा जानता साथियों अब बीते पांच बरसों से कमा के रुख गए के नहीं रुख गए पंबंदु की आवाजे बंद हुई के नहीं हुई निर्दोस लोग मरना बंद हुआ के नहीं हुआ हाईयों बहनों समा के इतलिये रुख गए क्योंकि दिल्ली में आपने एक चौकिदार को बचा दिया आतंकियों को पता है वो एक गलती करेंगे तो मोदियों ने पाताल में भी खोट करके सजा देगा मोदिया आतंक को वोट बैंक से नहीं तोलता सबी आतंक के मददगार आज जेलों में बन पड़े हैं